मोटर वाहन के नियमों में संशोधन किया गया है और नया मोटर वाहन नियम 1 सितंबर से लागू हो गया है। क्या कुछ इसमें प्रावधान है, क्या कुछ बदला गया है, क्या पहले था और क्या अभी है, चलिए आपको दिखाते हैं ताकि आप जब सफ़र करें तो इन नियमों को दिमाग में रख करके, यानी कि इन नियमों का पालन करते हुए आप सफ़र करें ताकि कोई चूक ना हो आपसे और नियम का पालन करें। देखिए ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को ताकि हर अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। हम फिर मिलेंगे किसी और नए अपडेट के साथ। तो इनसे इनका नमस्कार, जय भारत, जय Bihar.
चलिए इन नए नियमों को जान लेते हैं। गाड़ियां तो लगभग सभी लोग चलाते होंगे, लेकिन नियमों का पालन करना भी ज़रूरी है ताकि आप भी सुरक्षित रहें और सड़क पर चलने वाले लोग भी सुरक्षित रहें। नियम बनाए जाते हैं सुरक्षा के दृष्टिकोण से। तो चलिए नियमों में क्या संशोधन किया गया है, क्या जुर्माने की राशि पहले थी और क्या बढ़ाया गया है, आपको बताते हैं। सबसे पहले सड़क दुर्घटना में पीड़ितों को मुआवजा जो पहले 25,000 रुपये तक थी उसे बढ़ा करके 2 लाख रुपए कर दिए गए हैं। गंभीर चोट की स्थिति में मुआवजे की राशि को 25,000 से बढ़ा करके 50,000 रुपये कर दिए गए हैं। गुड समैरिटन नेक व्यक्ति, वह व्यक्ति जो दुर्घटना के समय पीड़ित को आपातकालीन मेडिकल व नॉन मेडिकल मदद देता है, अगर सहायता प्रदान करने में दुर्घटना के शिकार व्यक्ति की अगर मृत्यु भी हो जाती है तो गुड समैरिटन किसी भी दीवानी या आपराधिक कार्रवाई के लिए उत्तरदायी नहीं होगा। पहले लोग दुर्घटना ग्रस्त व्यक्ति को छोड़ देते थे सड़क के किनारे, चाह कर भी नहीं उसकी मदद कर पाते थे क्योंकि ऐसा कुछ था। लेकिन अब आप मदद करेंगे तो गुड समैरिटन के कैटेगरी में आएंगे और आप पर किसी प्रकार का कोई मुकदमा नहीं चलाया जाएगा। तीसरी बात, अपराध व जुर्माने का प्रावधान। अपराध क्या है? सीट बेल्ट नहीं पहनना एक अपराध की कैटेगरी में आता है और उसमें जुर्माने की राशि पहले क्या थी? पहले राशि थी 300 रुपये, अब क्या है? अब है 1000 रुपये, यानी कि ये 700 रुपये का इजाफा हुआ है इसमें। दोपहिया वाहन पर 2 से ज़्यादा सवारी करने पर 100 रुपये पहले जुर्माने की राशि थी, अब उसे बढ़ा करके 1000 रुपये कर दिया गया है। हेलमेट नहीं पहनने पर पहले जुर्माने की राशि 200 रुपये थी, अब उसे बढ़ा करके 1000 रुपये। और सबसे महत्वपूर्ण बात की 3 माह के लिए लाइसेंस को निलंबित कर दिया जाएगा। तो ये सबसे महत्वपूर्ण है, हेलमेट ज़रूर पहनिए, वो आपकी सुरक्षा के लिए है। इमरजेंसी वाहन एम्बुलेंस को रास्ता नहीं देने पर, अभी आप एम्बुलेंस की आवाज़ सुन रहे होंगे, तो ऐसे वाहनों को मतलब कि आप रास्ता नहीं देते तो उसके लिए पहले जुर्माने की कुछ राशि नहीं थी, लेकिन अब राशि तय कर दी गई है और वो राशि है 10,000 रुपये। यानी कि इमरजेंसी वाहनों को आपको रास्ता यानी हाव देना है, आप अपनी गाड़ी को रोक करके उन्हें पहले रास्ता दीजिए और ये नैतिकता भी यही कहता है कि पहले उनका आगे जाना ज़रूरी है। बिना ड्राइविंग लाइसेंस के ड्राइविंग करने पर जहां पहले 500 रुपये जुर्माने की राशि थी, अब वो बढ़ा करके 5,000 रुपये कर दिए गए हैं। लाइसेंस रद्द होने के बावजूद ड्राइविंग करने पर 500 रुपये की राशि को बढ़ा करके 10,000 रुपये कर दिया गया है। ओवर स्पीड में जहां पहले 400 रुपये जुर्माने की राशि थी, अब उसे बढ़ा करके 2,000 रुपये कर दिया गया है। खतरनाक ड्राइविंग करने पर जहां जुर्माने की राशि 1,000 रुपये थी, उसे बढ़ा करके 5,000 रुपये कर दिया गया है। शराब पीकर वाहन चलाने पर जहां जुर्माने की राशि पहले 2,000 रुपये थी, उसे बढ़ा करके अब 10,000 रुपये कर दिया गया है। ड्राइविंग के दौरान मोबाइल से बात करने पर आजकल अधिकतर लोग ये गलती करते हैं, नहीं करना चाहिए, नहीं करनी चाहिए ये गलती। कि कितना भी इमरजेंसी हो तो गाड़ी को रोक करके बात कीजिए। तो 1,000 रुपये पहले थी, अब वो राशि बढ़ा करके 5,000 रुपये कर दी गई है। बिना परमिट पाए जाने पर 5,000 रुपये पहले जुर्माने की राशि थी, अब वो बढ़ा करके 10,000 रुपये कर दिए गया है। गाड़ियों की ओवरलोडिंग पर 2,000 और उसके बाद प्रति टन 1,000 रुपये जुर्माने के रूप में वसूला जाता था, अब वो 2,000 और उसके बाद प्रति टन 2,000 रुपये कर दी गई है। बिना इंश्योरेंस के गाड़ी चलाने पर 1,000 रुपये को बढ़ा करके 2,000 रुपये कर दिए गए हैं। और नाबालिग द्वारा वाहन चलाने पर सबसे महत्वपूर्ण ये इसमें नाबालिग, अगर कोई नाबालिग लड़का यानी कि 18 वर्ष के कम उम्र के युवा या युवती ये गाड़ी चलाता हुआ पाया जाता है तो पहले कोई जुर्माना नहीं लगता था, ज़ीरो था, अब वो बढ़ा करके 25,000 रुपये कर दिया गया है। इतना ही नहीं, 3 साल की सज़ा भी है। अगर पकड़ा जाता है कोई नाबालिग के लड़का गाड़ी चलाते हुए तो 3 साल की सज़ा का प्रावधान किया गया है। वाहन का रजिस्ट्रेशन, गाड़ी का रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया जाएगा और गाड़ी के मालिक व नाबालिग के अभिभावक दोषी माने जाएंगे। नाबालिग को 25 साल की उम्र तक लाइसेंस नहीं दिया जाएगा। तो भाई नाबालिग थोड़ा सा सब्र कीजिए आप लोग, आपको भी गाड़ी चलाने का मौका मिलेगा और 18 साल होने दीजिए तब आप गाड़ी चलाइए, क्योंकि अगर आप ऐसी नादानी करते हैं तो आपकी वजह से आपके अभिभावक और जो गाड़ी जिन मालिक हैं वो परेशान होंगे, फंसे और उनका रजिस्ट्रेशन रद्द हो जाएगा।
तो ये सब है, सुरक्षा के दृष्टिकोण से ऐसे नियम बनाए गए हैं और हमारा कर्तव्य बनता है कि हम लोग इसका पालन करें ताकि कोई भी परेशानी लोगों को ना हो और हमें ना हो। तो नियमों का पालन करते हुए गाड़ियों को चलाइए और एम्बुलेंस को ज़रूर रास्ता दीजिए, क्योंकि वो आपातकालीन है और नैतिकता भी कहता है कि उसे रास्ता देना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि हर अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। फिर मिलेंगे। जय भारत, जय Bihar.